जय श्री राम, कैसे हो आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे। आप सभी को स्वागत है SSC FANTASY चैनल में। आज हम लोग बात करने वाले हैं royal challengers Bangalore versus Kolkata Knight Riders के बीच में खेले जाने वाला आईपीएल का 10th T twenty match के बारे में। तो भाई यहाँ पर अभी तक जितने भी आईपीएल मैचेस हो रहे हैं सारे के सारे टीम अच्छे जा रहे हैं, लेकिन इस वीडियो में हम यहाँ पर जानेंगे भाई 20 जीएल टीम किस प्रकार बनाया जाता है। तो 20 जीएल टीम यहाँ पर मैं प्रेडिक्शन करूँगा भाई, वो भी लाइव बना के दिखाऊंगा कौन कौन से प्लेयर को लेंगे तो हमारा टीम स्ट्रॉन्ग बनेगा, ये सारा जानकारी आपको मैं बताऊंगा। एक भी टीम मैं नहीं बनाया भाई, जो भी टीम होगा लाइव होगा, wicket keeper, batsman, allrounder, bowler में सभी प्लेयर्स को मैं लाइव बना के दिखाने वाला हूँ। तो भाइयों मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। पहले बार आप हमारे चैनल से जुड़ रहे हो तो चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और इसके साथ साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करना, क्योंकि फ्यूचर में जितने भी वीडियोस मैं अपलोड करूँगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, आप वहां जाके देख सकते हो। और फाइनल टीम फर्दर अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़िएगा भाई, लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन और कॉमेंट सेक्शन में भी पिन कर चुका हूँ, तो ज़रूर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। तो लेट नहीं करेंगे भाई, यहाँ पर अभी आपको मैं पहला जीएल टीम बना के दिखाऊंगा, लेकिन ये जो टीम है इस टीम को आप स्मॉल लीग के लिए भी यूज कर सकते हो, पहला जीएल टीम। उसके बाद यहाँ पर आपको काफ़ी रिस्की टीम्स नजर आएंगे भाई। तो आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, रहमानुल्लाह गुरबाज और कोना श्रीकर भरत अभी तक तो नहीं खेले, लेकिन यहाँ पर आपको फिलिप सॉल्ट, दिनेश कार्तिक और अनुज रावत है। तो दिनेश कार्तिक अगर मैं बात करूँ भाई, इनकी बैटिंग कमाल की जा रहे हैं और यहाँ पर लास्ट मैच में इनकी वजह से जीते हैं भाई आरसीबी टीम, क्या फिनिशिंग दिया था भाई। और यहाँ पर सब इनकी एज की जो कैटेगरी प्लेयर्स है सभी प्लेयर्स रिटायर ले रहे हैं, लेकिन स्टिल दिनेश कार्तिक प्लेइंग, वो भी एक अच्छे फिनिशिंग रोल दे रहे हैं। तो दिनेश कार्तिक एक यहाँ पर विकेट कीपिंग नहीं कर रहे हैं, फिलिप सॉल्ट विकेट कीपिंग कर रहे हैं और अनुज रावत भी यहाँ पर विकेट कीपिंग कर रहे हैं और बल्लेबाजी भी अच्छे करते हैं भाई। लेकिन यहाँ पर आपको कौन सा प्लेयर सही रहेगा, तो फिलहाल के लिए अगर मैं बात करूँ अनुज रावत को ले रहा हूँ भाई, यहाँ पर मैं फिलिप सॉल्ट, दिनेश कार्तिक दोनों को ड्रॉप कर रहा हूँ। और बैटिंग डिपार्टमेंट में लास्ट मैच में विराट कोहली काफ़ी अच्छे खेले थे भाई, यहाँ पर 77 रन बनाए थे। फैफ डुप्लेसिस है, श्रेयस अय्यर के अभी तक बल्ला शांत रहा है भाई, रिंकू सिंह है, रिंकू सिंह से एक बड़ा उम्मीद है भाई, नीतीश राणा इनको भी खेलना है भाई। उसके बाद यहाँ पर आते हैं इस टीम के लिए आपको वेंकटेश अय्यर, मनीष पांडे को अभी तक मौका नहीं मिला, रजत पाटीदार, महिपाल लोमर यहाँ पर लास्ट मैच में सब्स्टिट्यूट इम्पैक्ट प्लेयर पे आए हैं और ख़तरनाक बल्लेबाजी की है। तो इन सारे प्लेयर्स में अगर देखा जाए भाई, यहाँ पर आपको मैं तीन बल्लेबाज तक यहाँ पर प्रेफर करूँगा, विराट कोहली, फैफ डुप्लेसिस और इसके साथ साथ श्रेयस अय्यर रहेंगे और बाकी और प्लेयर्स है भाई। लेकिन यहाँ पर आपको एक और एक्स्ट्रा प्लेयर की बात करें तो यहाँ पर मैं वेंकटेश अय्यर के साथ जाऊँगा, क्योंकि ये प्लेयर आपको फिनिशिंग टच जरूर दे सकते हैं। ऑलराउंडर्स पे अगर मैं बात करूँ भाई, ग्लेन मैक्सवेल अभी तक शांत है भाई, ये एंड्रू रसल काफ़ी अच्छे फॉर्म में, सुनील नारायण है भाई, कैमरन ग्रीन इनको भी, इनका भी गेंद बल्ला दोनों शांत है भाई। उसके बाद यहाँ पर आपको ये प्लेयर याद होगा भाई, ये प्लेयर के रमनदीप सिंह I think, या रमनदीप सिंह है भाई, काफ़ी अच्छे प्लेयर है, बड़े शॉट्स खेल सकते हैं। और लास्ट मैच में अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो भाई जस्ट यहाँ पर पैंतीस रन बनाए सत्रह गेंदों पे और यहाँ पर इसमें चार छक्के लगाए भाई। रमनदीप सिंह आपको मुंबई इंडियंस के लिए खेलते नजर आते थे भाई, लेकिन मुंबई इंडियंस के लिए एक भी मैच नहीं खेले, उस सीजन पूरे बेंच पर रहे थे। तो इनको रिलीज़ किया गया मुंबई इंडियंस और यहाँ पर जब आए हैं भाई कोलकाता पे कमाल की परफॉर्मेंस दे रहे हैं। तो यहाँ पर अगर मैं इस मैच में बात करूँ तो यहाँ पर ग्लेन मैक्सवेल और एंड्रू रसेल दोनों प्लेयर रहेंगे भाई, दोनों को मैंने टीम पे ले लिया। लेकिन गेंदबाजी डिपार्टमेंट में आप देख सकते हो भाई मिचेल स्टार्क और इस सीजन का सबसे महंगाई प्लेयर है भाई मोहम्मद सिराज है, लोकी फर्गूसन को अवॉइड किया जाएगा, वरुण चक्रवर्ती है भाई, दुष्मंत चमीरा अभी तक नहीं करें और ऋषि टोपली भी नहीं खेले भाई। यहाँ पर करण शर्मा खेले लेकिन अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहे। Vyas Vijay Kumar last season already RCB के लिए खेले भाई, अच्छे गेंदबाज है। अल्जरी जोसेफ है, इनसे एक थोड़ा उम्मीद है भाई, लेकिन अभी तक ये भी शांत है। मुजीबुर रहमान और आकाशदीप को भी मौका नहीं मिला। और सुयास शर्मा भाई लास्ट मैच में इम्पैक्ट प्लेयर पे आए थे। और यहाँ पर मयंक दगर है, लास्ट मैच खेले थे, काफ़ी अच्छे बॉलर है। एस दयाल और हितेश राणा लास्ट मैच में हारने वाला मैच को जिताए भाई, लेकिन इनको लगभग सिक्सटी परसेंट तक फाइन पड़ा था क्योंकि भाई ये प्लेयर यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा ओवर एक्टिंग किया, आप मतलब एग्रेसिव नेचर है भाई यहाँ पर हितेश राणा के, लेकिन यहाँ पर एग्रेसिव नेचर कम करना चाहिए क्योंकि आप मयंक अग्रवाल जैसे बड़ा प्लेयर तो नहीं है, लेकिन उनको थोड़ा रेस्पेक्ट करना चाहिए। लेकिन मयंक अग्रवाल चुपचाप चले गए थे भाई, मुझे वो अच्छा क्वालिटी लगा क्योंकि वो अपना सीनियरिटी जानते हैं कि मैं क्या हूँ और मैं मैं क्यों मुँह लगाऊँ। वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा मयंक अग्रवाल के कैरेक्टर और यहाँ पर काफ़ी खतरनाक प्लेयर है। और लास्ट मैच में मुंबई इंडियंस के खिलाफ जो फील्डिंग किए थे भाई मयंक अग्रवाल, कमाल करा है। तो यहाँ पर अभी मैं बात कर रहा हूँ आरसीबी केकेआर के बीच में जो मैच हो रहे हैं, तो यहाँ पर आपको चार प्लेयर को लेना चाहिए भाई। तो आपको स्टार्क जरूर रहेंगे, सिराज को भी रखना चाहिए भाई आपको टीम पे, उसके बाद अल्जरी जोसेफ रहेंगे। और यहाँ पर आपको मैं हितेश राणा को एक बार देखते हैं भाई, यहाँ पर ये हर्षित राणा, सॉरी मैं हितेश राणा बता रहा हूँ, ये भी कमाल के गेंदबाज है भाई, लास्ट मैच में तीन चार विकेट लिए थे। तो यहाँ पर मेरे टीम तो बन गया भाई, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन के मामले में आपको कौन कौन सा प्लेयर सही रहेगा ये जानना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन पे इस मैच के लिए मैं बात करूँ भाई, तो ये प्लेयर आपको ये जो टीम आप स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन पहले विकेट कीपर पे देख लीजिए अनुज रावत है, चार बल्लेबाज है भाई, Virat Kohli, Faf du Plessis, Shreyas Iyer, Venkatesh Iyer, दो allrounder Glenn Maxwell, Andre Russell, चार गेंदबाज है भाई यहाँ पर Mohammed Mitchell Starc, Mohammed Siraj, Alzarri Joseph और हर्षित राणा। तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए इस मैच के लिए मैं बात करूं तो फैफ डुप्लेसिस और श्रेयस अय्यर के साथ जा रहा हूं भाई, ये दोनों प्लेयर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए सही रहेगा। तो यहाँ पर मैं फैफ डुप्लेसिस और श्रेयस अय्यर को मैंने टीम पे ले लिया और ये जो टीम है भाई इस टीम को पहले आप सेव करके रख लीजिएगा। तो यहाँ पर ये जो टीम है भाई मैंने पहला जीएल टीम बना लिया और अभी आपको मैं दिखाऊंगा दूसरा जीएल टीम। और दूसरा जीएल टीम पे आपको दिनेश कार्तिक विकेट कीपिंग पे रहेंगे भाई, और बैटिंग डिपार्टमेंट में फैफ डुप्लेसिस को मैं टीम पे ले रहा हूँ, रिंकू सिंह को भी मैं टीम पे रख रहा हूँ भाई, और वेंकटेश अय्यर है और बाकी सभी प्लेयर्स को मैं ड्रॉप कर रहा हूँ।
ऑलराउंडर्स पे अगर मैं बात करूँ, एंड्रू रसल मेरे टीम पे रहेंगे भाई, कैमरन ग्रीन को भी मैं टीम पे ले रहा हूँ। ये दोनों प्लेयर को मैं टीम पे कंफर्म कर रहा हूँ भाई, आप भी इनको कंफर्म कीजिएगा। दोनों ऑलराउंडर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये दोनों मैच चेंजिंग प्लेयर्स है भाई, तो यहाँ पर दोनों को मैंने कंफर्म कर लिया। और मैक्सवेल और सुनील नारायण, तो यहाँ पर आप सुनील नारायण को टीम पर रख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर मैं गेंदबाजी डिपार्टमेंट में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको मोहम्मद सिराज टीम पे रहेंगे और वरुण चक्रवर्ती को आप टीम पे रखेंगे तो आपको फ़ायदा ही रहेगा भाई, क्योंकि एक मैच चेंजिंग बॉलर है। लास्ट सीजन काफ़ी अच्छे गेंदबाजी किए थे भाई, तो इनको आप टीम पे रखिएगा। तो उसके बाद यहाँ पर मैं सुयास शर्मा को ले रहा हूँ भाई, यहाँ पर इम्पैक्ट प्लेयर के रूप में आपको चार ओवर जरूर गेंदबाजी करेंगे, तो ये प्लेयर को आप टीम पे रखेंगे तो आपको फ़ायदा ही रहेगा भाई। उसके बाद एक और गेंदबाज की मैं बात करूँ, मिचेल स्टार्क को मैं टीम पे कंफर्म कर लिया भाई यहाँ पर। तो आप देख सकते हो भाई यहाँ पर मेरा टीम काफ़ी अच्छे बने, लेकिन इस मैच के लिए आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे बात करें तो यहाँ पर मैं दो ऑलराउंडर्स के साथ जाऊँगा भाई। यहाँ पर आप देख सकते हो एंड्रू रसल और कैमरन ग्रीन है, दोनों फिनिशिंग प्लेयर हैं, तो इन दोनों को आप यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन पे ले लीजिएगा। और यहाँ पर आपको ऑलरेडी टीम शो हो रहा है भाई, एक विकेट कीपर, तीन बल्लेबाज, तीन ऑलराउंडर, चार गेंदबाज है और कैप्टन वाइस कैप्टन भी आपको यहाँ पर मैं ऑलरेडी दिखा रहा हूँ। तो ये जो टीम है पहले इस टीम को आप सेव करके रख लीजिएगा। तो ये मेरा कितना भाई दूसरा जीएल टीम है। तो देखते देखते हमने पूरे दो जीएल टीम बना लिया भाई। और अभी आपको मैं दिखाऊंगा तीसरा जीएल टीम, और तीसरा जीएल टीम किस प्रकार रहना चाहिए वो भी जानकारी आपको मैं यहीं पर देने वाला हूँ। तो तीसरा जीएल टीम पर आपको मैं बताऊँगा भाई, विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट में यहाँ पर आपको अनुज रावत रहेंगे। बैटिंग डिपार्टमेंट में अगर मैं बात करूं विराट कोहली को आप टीम पे रखिएगा, इसके साथ साथ मैं रिंकू सिंह को टीम पे ले रहा हूं भाई। चारों ऑलराउंडर्स को आप यहां पर टीम पे रख लीजिएगा। गेंदबाजी में स्टार्क और सिराज जरूर रहेंगे। उसके बाद यहां पर अगर मैं बात करूं तो यहां पर आपको हर्षित राणा है भाई और यश दयाल, ये दोनों गेंदबाज को आप टीम पर रखिएगा। यश दयाल लास्ट मैच में काफ़ी अच्छे गेंदबाजी किए थे। और यहाँ पर टीम तो आपको देख लीजिए, एक विकेट कीपर, दो बल्लेबाज, चार ऑलराउंडर, चार गेंदबाज है भाई। लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन के मामले में अगर मैं बात करूँ इस मैच के लिए तो यहाँ पर इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन पे मैं विराट कोहली और रिंकू सिंह को मैं टीम पे ले रहा हूँ भाई। ये दोनों प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं भाई और ये दोनों प्लेयर मैच को बदल सकते हैं। तो विराट कोहली और यहाँ पर रिंकू सिंह को मैं टीम पे ले लिया भाई। और ये जो हमारा टीम है इस टीम को मैं यूज़ करूँगा तीसरा जीएल टीम पे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पूरे हमने पूरे कितने तीन जीएल टीम बना लिए हैं भाई। और अभी भी हम लोग को बनाना चाहिए सत्रह जीएल टीम। तो यहाँ पर अभी आपको मैं चौथा जीएल टीम बना के दिखाऊंगा और चौथा जीएल टीम पे आपको कितने प्लेयर्स तक यहाँ पर सही रहेंगे। तो यहाँ पर आपको विकेट कीपिंग पे बात करें तो यहाँ पर आपको फिलिप सॉल्ट और इसके साथ साथ आप यहाँ पर अनुज रावत को टीम पे लीजिएगा, दोनों विकेट कीपर है भाई। बैटिंग पे विराट कोहली, फैफ डुप्लेसिस, ये दोनों मेरी टीम पे रहेंगे भाई। और यहाँ पर आपको काफ़ी बैट्समैन है, रजत पाटीदार को आप यहाँ पर टीम पर रखिएगा। अभी तक इनका बल्ला शांत है, लेकिन ये प्लेयर आपको कमाल कर सकते हैं। ग्लेन मैक्सवेल, एंड्रू रसल, ये दो प्लेयर है भाई। और सुनील नारायण और कैमरन ग्रीन, चार प्लेयर को ले रहा हूँ। गेंदबाजी में आपको स्टार्क और सिराज, ये दोनों गेंदबाज को मैं टीम पे ले रहा हूँ। लेकिन अभी आपको मैं बताऊँगा कैप्टन वाइस कैप्टन पे कौन कौन सा प्लेयर सही रहेगा भाई। तो कैप्टन वाइस कैप्टन पे आपको काफ़ी प्लेयर्स नजर आएंगे, लेकिन यहाँ पर आपको सोच समझ के प्लेयर्स को पिक करना पड़ेगा भाई यहाँ पर। तो सोच समझ के अगर मैं बताऊँ तो यहाँ पर फैफ डुप्लेसिस को मैं कैप्टन बनाऊंगा भाई, और वाइस कैप्टन डिपार्टमेंट आप यहाँ पर कैमरन ग्रीन को लीजिएगा, क्योंकि अभी तक ये भी शांत है भाई। यहाँ पर फैफ डुप्लेसिस भी खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए, एक ना एक मैच में तो देखने के लिए जरूर मिलने वाला, तो मैं अभी कैप्टन वाइस कैप्टन बना के रख लेता हूँ। तो दो विकेट कीपर, तीन बल्लेबाज, चार ऑलराउंडर, दो गेंदबाज है भाई। कैप्टन वाइस कैप्टन भी आपको मैं बता चुका हूँ। और ये जो टीम है भाई, इस टीम को मैं यूज़ करूँगा चौथा जीएल टीम पे। तो देखते देखते भाई हमने पूरे चार जीएल टीम बना लिए और अभी आपको मैं दिखाऊंगा पांचवा जीएल टीम। और पांचवा जीएल टीम पे आपको कौन कौन सा प्लेयर सही रहेगा ये भी जानना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट में आपको दिनेश कार्तिक और अनुज रावत रहेंगे भाई, और बैटिंग डिपार्टमेंट में विराट और फैफ डुप्लेसिस ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। श्रेयस अय्यर, रिंकू सिंह ये दोनों को लीजिएगा। ऑलराउंडर्स में मैक्सवेल और एंड्रू रसल दोनों ही रहेंगे भाई, लेकिन गेंदबाजी में स्टार्क है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ भाई आपको यहाँ पर एस दयाल और इसके साथ साथ भाई यहाँ पर आप हर्षित राणा को टीम पर रख लेना। हर्षित राणा की धुलाई जरूर होने वाले हैं भाई इस मैच में। तो एक बार टीम अच्छे से देखिएगा, दो विकेट कीपर, चार बल्लेबाज, दो ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज है। और कैप्टन वाइस कैप्टन के मामले में अगर मैं बात करूँ काफ़ी प्लेयर्स आपको नजर आएंगे, लेकिन यहाँ पर आपको सोच समझ के कैप्टन वाइस कैप्टन तो लेना ही पड़ेगा भाई यहाँ पर। तो सोच समझ के अगर मैं बात करूँ इस मैच के लिए तो मैं दो ऑलराउंडर्स के साथ जाना पसंद करूंगा, ग्लेन मैक्सवेल और एंड्रू रसल। ये दोनों प्लेयर आपको हंड्रेड परसेंट फिट रहेंगे भाई कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। तो चलिए इन दोनों को मैं यहाँ पर मैं कैप्टन वाइस कैप्टन बना लेता हूँ। तो यहाँ पर मैक्सवेल की बल्ला अभी तक शांत रहा, इसलिए यहाँ पर इनको काफ़ी कम लोग बना रहे हैं, लेकिन ये प्लेयर आपको मैच चेंज करके जरूर देने वाला है। तो एक बार टीम अच्छे से देखने के बाद भाई ये जो टीम है इस टीम को मैं सेव करके रख लूँगा पाँचवा जीएल टीम पे। तो देखते देखते भाई हमने पूरे पाँच जीएल टीम बना लिए और अभी आपको मैं दिखाऊंगा छठा जीएल टीम। और छठा जीएल टीम पे आपको कौन सा प्लेयर सही रहेगा और क्यों लेना चाहिए टीम पे, ये भी जानकारी आपको मैं बताऊँगा। तो भाई यहाँ पर आपको ओनली एक प्लेयर अनुज रावत रहेंगे। और यहाँ पर बैटिंग डिपार्टमेंट में अगर मैं बात करूँ तो बैटिंग डिपार्टमेंट में आपको यहाँ पर कौन सा प्लेयर है, विराट कोहली, फैफ डुप्लेसिस और यहाँ पर रिंकू सिंह और श्रेयस अय्यर और इसके साथ साथ यहाँ पर नीतीश राणा, पांच बल्लेबाज है भाई। रसल, सुनील नारायण रहेंगे, ग्रीन और मैक्सवेल दोनों को ड्रॉप कर रहा हूँ, स्टार्क रहेंगे, सिराज रहेंगे भाई। उसके बाद यहाँ पर वरुण चक्रवर्ती को टीम पे ले लेना। तो यहाँ पर आपको मैं कैप्टन वाइस कैप्टन पे कौन सा प्लेयर को लेना चाहिए ये जानकारी आपको मैं बताऊंगा। लेकिन ये मैच के लिए अगर मैं बात करूं कैप्टन पे विराट कोहली है भाई और वाइस कैप्टन पे सुनील नारायण है। और टीम भी आप देख सकते हो, एक विकेट कीपर, पांच बल्लेबाज, दो ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज है। विराट कोहली और सुनील नारायण ट्रूली डिजर्व करते हैं भाई और इन दोनों के पास एक्सपीरियंस भी है। तो यहाँ पर इन दोनों प्लेयर को मैं कैप्टन वाइस कैप्टन पे ले लूँगा भाई। और ये जो टीम है आपको यहाँ पर, सॉरी मैं captain vice captain Virat Kohli और इसके साथ साथ आपको सुनील नारायण को टीम पे लेके इस टीम को भाई मैं सेव कर लूँगा छठा जीएल टीम पे। तो भाई यहाँ पर ये छः जीएल टीम तो मैं आपको मैं बना दिया, लेकिन आपको मैं बैकअप प्लेयर देना भूल गया भाई। तो ये छः जीएल टीम आपने देख लिया, लेकिन भाई अभी तक आपने वीडियो को भी लाइक नहीं किया, तो भाई वीडियो को ज़रूर लाइक करना, क्योंकि छः जीएल टीम मैं बना के कंप्लीट कर चुका हूँ। लेकिन अभी यहाँ पर आपको मैं पहला चार मैच के लिए बैकअप प्लेयर पर कैमरन ग्रीन और यहाँ पर जो पहला तीन प्लेयर के साथ साथ भाई मैं वरुण चक्रवर्ती को टीम पे ले रहा हूँ। और ये जो टीम है भाई ये मेरा पहला जीएल टीम है और इम्पैक्ट प्लेयर भी आपको नजर आ रहे हैं। और दूसरा जीएल टीम के लिए आपको यहाँ पर बैकअप प्लेयर पे कौन सा प्लेयर, मैक्सवेल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, और इसके साथ साथ भाई यहाँ पर आपको नजर आएंगे अनुज रावत, क्योंकि अनुज रावत आपको काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। और ये जो प्लेयर है भाई यहाँ पर है चार प्लेयर, ये चार प्लेयर लेके मैंने दूसरा जीएल टीम भी बना लिया और बैकअप प्लेयर भी कम्प्लीटली ऐड कर लिया भाई यहाँ पर। और तीसरा जीएल टीम पे आप देख सकते हो बैकअप प्लेयर पे Faf du Plessis, Shreyas Iyer, Philip Salt और वेंकटेश अय्यर है। और यहाँ पर आप देख सकते हो भाई ये मेरा तीसरा जीएल टीम था और इसके साथ साथ मैंने बैकअप प्लेयर को भी ऐड कर लिया क्योंकि इंपैक्ट प्लेयर की रोल यहाँ पर अच्छा जा रहा है, तो आपको याद रखना है भाई। और फोर्थ जीएल टीम पे आपको इंपैक्ट प्लेयर पे रिंकू सिंह और यहाँ पर वेंकटेश अय्यर, नीतीश राणा और इसके साथ साथ आप दिनेश कार्तिक को लीजिएगा। दिनेश कार्तिक आपको ज़रूर एक अच्छी फिनिशिंग दे सकते हैं। तो यहाँ पर ये मेरा चौथा जीएल टीम था भाई, आप देख सकते हैं यहाँ पर क्लियरली आपको शो भी हो रहा है। और अभी आपको मैं दिखाऊंगा फिफ्थ जीएल टीम, और फिफ्थ जीएल टीम पे आपको इंपैक्ट प्लेयर पे कौन सा प्लेयर सही रहेगा। तो फिफ्थ जीएल टीम के लिए सिराज और कैमरन ग्रीन और इसके साथ साथ भाई यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो वेंकटेश अय्यर है भाई, और यहाँ पर आपको महिपाल लोमर को लीजिएगा। महिपाल लोमर काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, तो इनको मैंने टीम पे ऐड कर लिया। और ये जो प्लेयर है भाई मैंने पाँचवा जीएल टीम पे मैंने इम्पैक्ट प्लेयर चार प्लेयर के रूप में मैंने ले लिया। और यहाँ पर आपको सिक्स्थ जीएल टीम के लिए मैक्सवेल, कैमरन ग्रीन दोनों बेहतरीन ऑलराउंडर्स है भाई। और उसके बाद दिनेश कार्तिक और एक और प्लेयर मैं ऐड करूंगा भाई रजत पाटीदार। तो चारों प्लेयर मैंने लिया भाई इम्पैक्ट पे बेंगलुरु प्लेयर्स को। और ये जो टीम है भाई इस टीम पे भी आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने पूरे छः के छः बैकअप प्लेयर्स को ऐड कर लिया भाई। तो थोड़ा लेट कर दिया, इसके लिए मैं माफ़ी मांगना चाहूँगा, लेकिन अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं कर रहे भाई तो वीडियो को ज़रूर अच्छे से लाइक कर देना भाई, क्योंकि अगर आप वीडियो को लाइक करते हो तो हमें काफ़ी मोटिवेशनल मिलता रहता है। तो यहाँ पर ओनली आपको दिनेश कार्तिक टीम पे रहेंगे, विराट और फैफ डुप्लेसिस और श्रेयस अय्यर और वेंकटेश अय्यर है भाई, ये चारों को टीम पे रखिएगा। और उसके बाद बैटिंग डिपार्टमेंट में Glenn Maxwell, Andre Russell, Cameron Green, Sunil Narine है भाई, और यहाँ पर स्टार्क और सिराज है। और ये जो टीम है इस टीम को मैं कंफर्म करूँगा, विराट कोहली को मैं कैप्टन बना के। वाइस कैप्टन डिपार्टमेंट में अगर मैं बात करूँगा इस मैच के लिए तो मैं मैक्सवेल के साथ जाने वाला हूँ। ये दोनों टीम, ये दोनों प्लेयर की कॉम्बिनेशन भी काफ़ी अच्छा जाता है भाई। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक विकेट कीपर, चार बल्लेबाज, चार ऑलराउंडर, दो गेंदबाज है और कैप्टन वाइस कैप्टन पे मैक्सवेल और विराट कोहली दोनों है भाई। और ये जो टीम है इस टीम को भी मैं यहाँ पर सेव करके रख लूँगा। और बैकअप प्लेयर्स पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको कौन से प्लेयर है, तो रिंकू सिंह, फिलिप सॉल्ट, नीतीश राणा और इसके साथ साथ आप यहाँ पर अगर चाहिए तो आपको अनुज रावत को टीम पर रखेगा। अनुज रावत आपको बल्लेबाजी तो करके अच्छे देते हैं भाई, और ये प्लेयर को भी मैंने ऐड कर लिया। तो ये पूरी अगर देखा जाए तो हमारे सात जीएल टीम बन गया भाई यहाँ पर। और आठवां जीएल टीम पे आपको कौन कौन सा प्लेयर सही रहेगा चलिए आपको मैं दिखा देता हूँ। और आठवां जीएल टीम पे अगर मैं बात करूँ तो दिनेश कार्तिक ओनली एकमात्र विकेट कीपर पे रहेंगे। फैफ डुप्लेसिस को मैं टीम पे ले रहा हूँ भाई। उसके बाद यहाँ पर श्रेयस अय्यर भी मेरे टीम पे है। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो नीतीश राणा तीन बल्लेबाज रहेंगे। ऑलराउंडर्स डिपार्टमेंट में अगर मैं बात करूँ इस मैच के लिए तो एंड्रू रसल मेरे टीम पे है भाई। सुनील नारायण को भी मैं टीम पे ले रहा हूँ। कैमरन ग्रीन को ऐड कर रहा हूँ भाई। इसके साथ साथ मैं रमनदीप सिंह को ले रहा हूँ टीम में। रमनदीप सिंह कितने खतरनाक है भाई आप सभी को पता है। सिराज मेरे टीम पे है भाई, इनको मैंने टीम पे ले लिया। और उसके बाद मैं वरुण चक्रवर्ती को भी मैं टीम पे ऐड कर रहा हूँ। और यहाँ पर अल्जरी जोसेफ है भाई, ये तीन बॉलर्स मेरे टीम पे रहने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे कौन सा प्लेयर सही रहेगा ये भी जानना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन पे काफ़ी प्लेयर्स आपको मिल जाएंगे भाई, लेकिन आपको सोच समझ के कैप्टन वाइस कैप्टन पे लेना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन पे थोड़ा केयरफुल रहिएगा और यहाँ पर केयरफुल रह के आपको टीम प्लेयर्स को पिक करना पड़ेगा। तो इस मैच के लिए अगर मैं बात करूँ भाई तो यहाँ पर मैं वरुण चक्रवर्ती को वाइस कैप्टन पे लेने वाला हूँ भाई और यहाँ पर आपको श्रेयस अय्यर को यहाँ पर मैं कैप्टन पे लूँगा। तो चलिए भाई यहाँ पर श्रेयस अय्यर और इसके साथ साथ मैं वरुण चक्रवर्ती को टीम पे ऐड कर लिया। और यहाँ पर आपको क्लियर ही नजर आ रहे हैं भाई, एक विकेट कीपर, तीन बल्लेबाज, चार ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज है। और ये जो टीम है भाई इस टीम को मैं सेव करके eighth G L team complete कर लिया और इम्पैक्ट प्लेयर के रूप में चार प्लेयर को ऐड करना भाई। तो मैक्सवेल रहेंगे, मिचेल स्टार्क है भाई और रिंकू सिंह और इसके साथ साथ आप वेंकटेश अय्यर को टीम पे रखिएगा। और ये जो टीम है इस टीम को मैं फिनिश करूंगा भाई एट्थ जीएल टीम पे। तो पूरे कितने भाई आठ जीएल टीम हमने बनाने के बाद अभी आपको मैं दिखाऊंगा नाइन्थ जीएल टीम और नाइन्थ जीएल टीम पे आपको कौन सा प्लेयर सही रहेगा वो भी जानना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फिलिप सॉल्ट यहाँ पर टीम पे रहेंगे भाई और बाकी प्लेयर्स को मैं ड्रॉप कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको रिंकू सिंह यहाँ पर मेरे टीम पे भाई, आप इनको टीम पे रखिएगा। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको वेंकटेश अय्यर है और विराट और फैफ डुप्लेसिस दोनों को मैं टीम पे ले रहा हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन पे अगर मैं बात करूँ भाई यहाँ पर कैमरन ग्रीन मेरे टीम पे भाई, इनको मैंने टीम पे ले लिया, आप भी टीम पे इनको रख लीजिएगा। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको कौन सा प्लेयर है आप उनको टीम पे क्यों लेना चाहिए, तो यहाँ पर सुनील नारायण को मैं टीम पे ले रहा हूँ भाई और मैक्सवेल और एंड्रू रसल दोनों को मैंने टीम पे ऐड कर लिया। गेंदबाजी डिपार्टमेंट में यहाँ पर स्टार्क और इसके साथ साथ मैं एस दयाल के साथ में जाना चाहूँगा भाई इस मैच के लिए, तो यहाँ पर एस दयाल को आप टीम पर रख लेना। तो ये जो टीम है ये टीम भी काफ़ी अच्छी बन गया, लेकिन यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे कौन सा प्लेयर सही रहेगा ये जानना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई। लेकिन इस मैच के लिए अगर मैं बात करूँ तो मैं मिचेल स्टार्क को कैप्टन बना के भाई वाइस कैप्टन डिपार्टमेंट में यहाँ पर मैं फैफ डुप्लेसिस को मैं टीम पे लेने वाला हूँ। तो चलिए भाई यहाँ पर मिचेल स्टार्क मेरे यहाँ पर कैप्टन रहेंगे और फैफ डुप्लेसिस को यहाँ पर मैं वाइस कैप्टन पे ऐड करने वाला हूँ। और ये जो टीम आप देख सकते हो एक विकेट कीपर, चार बल्लेबाज, चार ऑलराउंडर्स और दो गेंदबाज है और कैप्टन वाइस कैप्टन भी आपको क्लियरली शो हो रहे हैं भाई। दोनों एक बेहतरीन कैप्टन बेहतरीन प्लेयर्स है भाई और दोनों प्लेयर्स को मैंने टीम पे ऐड करके ये टीम को मैं फिनिश कर रहा हूँ नाइन्थ जीएल टीम पे। और अभी आपको मैं last and final GL team आपको मैं बना के दिखाऊंगा और कौन सा प्लेयर सही रहेगा वो भी जानकारी आपको मैं बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो अनुज रावत मेरे विकेट कीपिंग पे रहेंगे भाई। बैटिंग डिपार्टमेंट में यहाँ पर रिंकू सिंह मेरे टीम पे है, आप भी इनको टीम पे कंफर्म कर लेना भाई। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो नीतीश राणा है, नीतीश राणा को भी मैंने टीम पे ले लिया भाई यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर आपको वेंकटेश अय्यर को मैं टीम पर रख रहा हूँ भाई। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर रजत पाटीदार है, विराट और फैफ डुप्लेसिस दोनों को मैं ड्रॉप कर रहा हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन पे अगर मैं बात करूँ भाई यहाँ पर कैमरन ग्रीन मेरे टीम पे, आप इनको टीम पे रखिएगा। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर रमनदीप सिंह है, इनको मैंने टीम पे ले लिया भाई। यहाँ पर ये प्लेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर आपको लेना चाहिए भाई एंड्रू रसल को। तो ये जो टीम है भाई यहाँ पर तीन ऑलराउंडर्स को ऐड करने के बाद गेंदबाजी में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर गेंदबाजी में जो प्लेयर को अभी मैं पिक करने जा रहा हूँ भाई यहाँ पर अल्जरी जोसेफ है, इनको टीम पे रखिएगा। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको सुयास शर्मा नजर आएंगे, इनको भी मैंने टीम पे ले लिया। और उसके बाद जो प्लेयर यहाँ पर आपको पिक करना चाहिए भाई वो यश दयाल रहेंगे। तो आपको ये तीन गेंदबाज मेरे टीम पर रहेंगे। लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन के मामले में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन पे आपको कौन सा प्लेयर नज़र आने वाला है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन पे अगर मैं बात करूँ इस मैच के लिए तो यहाँ पर आप वाइस कैप्टन पे कैमरन ग्रीन को लीजिएगा भाई। और कैप्टन के मामले में अगर मैं बात करूँ तो कैप्टन के मामले में यहाँ पर मैं अल्जरी जोसेफ के साथ जा रहा हूँ। थोड़ा रिस्की पिक है भाई, लेकिन काफ़ी अच्छे टीम है भाई यहाँ पर। तो अल्जरी जोसेफ यहाँ पर आपको वाइस कैप्टन पे भी ले सकता है। और कैप्टन के मामले में अगर मैं बात करूँ कैमरन ग्रीन मेरे टीम पे रहेंगे। तो आपको यहाँ पर एक विकेट कीपर, चार बल्लेबाज, तीन ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज है और कैप्टन वाइस कैप्टन भी आपको यहाँ पर मैंने सर्किल करके बार बार बता रहा हूँ। और ये जो टीम है भाई, इस टीम को मैं सेव करूँगा टेंथ जी एल टीम पे। और यहाँ पर अगर मैं कैप्टन वाइस कैप्टन पे बात करूँ वो भी मैं बता चुका हूँ, लेकिन बैक मैक्सवेल और विराट और मिचेल स्टार्क और इसके साथ साथ श्रेयस अय्यर, ये चारों प्लेयर को मैं बैकअप पे ऐड कर रहा हूँ भाई। और ये जो टीम है भाई, इस टीम को मैं फिनिश करूँगा टेंथ जी एल टीम पे। तो देखते देखते भाई हमने पूरे दस जी एल टीम बना लिया और अभी भी यहाँ पर दस जी एल टीम बनाए बच बनाना है। लेकिन और यहाँ से दस जी एल जो टीम होगा भाई काफ़ी रिस्की टीम होगा और इसके साथ साथ बेस्ट पिक रहने वाला है। तो चलिए भाई यहाँ पर इलेवेंथ जी एल टीम आपको मैं बना के दिखाऊंगा, लेकिन अभी तक वीडियो को भी आप लाइक नहीं किया तो प्लीज़ भाई लाइक कर देना। तो यहाँ पर अभी आपको मैं बताऊंगा विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट में कौन सा प्लेयर सही रहने वाले हैं। तो यहाँ पर फिलिप सॉल्ट को मैं ऐड करूँगा भाई, विराट और फैफ डुप्लेसिस। उसके बाद अगर मैं बात करूँ रिंकू सिंह को मैं टीम पर ले रहा हूँ और बैटिंग और कौन सा प्लेयर मैक्सवेल यहाँ पर रसल, और उसके बाद मैं बात करूँ कैमरन ग्रीन रहेंगे और मिचेल स्टार्क और मोहम्मद सिराज है भाई। उसके बाद यहाँ पर आपको कौन से प्लेयर आपको उनको टीम पर रखेंगे तो आपका टीम स्ट्रांग बन सकता है। तो यश दयाल है भाई, आप इनको टीम पर रखिएगा और इसके साथ साथ मैं वरुण चक्रवर्ती को मैं टीम पे लेने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे कौन कौन सा प्लेयर सही रहेगा। तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए इस मैच के लिए अगर मैं बात करूँ भाई तो यहाँ पर मैं विराट को कैप्टन बनाना चाहूँगा और वाइस कैप्टन डिपार्टमेंट में यहाँ पर आपको कौन सा प्लेयर सही रहेगा ये भी जानना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई। तो यहाँ पर वाइस कैप्टन के लिए अगर मैं बात करूँ तो मोहम्मद सिराज, दोनों एक बेस्ट फ्रेंड्स है भाई यहाँ पर। तो विराट और मोहम्मद सिराज को यहाँ पर मैं कैप्टन वाइस कैप्टन पे लेने वाला हूँ। तो आप देख सकते हो भाई काफ़ी बढ़िया टीम हम लोग का बना। तो यहाँ पर एक विकेट कीपर, तीन बल्लेबाज, तीन ऑलराउंडर, चार गेंदबाज है और कैप्टन वाइस कैप्टन पे यहाँ पर और आपको मैंने बता दिया। और ये जो टीम है इस टीम को मैं फिनिश करूँगा भाई इलेवेंथ जी एल टीम पे। और बैकअप प्लेयर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर बैकअप प्लेयर पे आपको I R Narayan और यहाँ पर नीतीश राणा है भाई। और इसके साथ साथ यहाँ पर आपको कौन सा प्लेयर को आप टीम पे रखेंगे तो आपका टीम अच्छा बन सकता है, ये भी देखना है भाई आपको। हर्षित राणा लास्ट मैच में अच्छी गेंदबाजी की तो यहाँ पर इनको मैंने टीम पे ऐड कर लिया भाई। और ये जो टीम है यहाँ पर देखते देखते हमने पूरे ग्यारह जी एल टीम बनाने के बाद अभी आपको मैं बारहवां जी एल टीम बना के दिखाऊंगा। और बारहवां जी एल टीम पे आपको कौन कौन सा प्लेयर सही रहेगा ये भी जानकारी आपको मैं बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको मैं विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट में अगर मैं बात करूँ दिनेश कार्तिक मेरे टीम पे रहेंगे। और बैटिंग डिपार्टमेंट में आपको विराट और फैफ डुप्लेसिस काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है रिंकू सिंह और इसके साथ साथ वेंकटेश अय्यर और रजत पाटीदार को टीम पर रखिएगा भाई। यहाँ पर मैक्सवेल, एंड्रू रसल ये दो ही ऑलराउंडर रहेंगे, लेकिन गेंदबाजी पे स्टार्क, वरुण चक्रवर्ती और इसके साथ साथ आप अल्जरी जोसेफ को टीम पे रख लीजिएगा। तो यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे कौन कौन सा प्लेयर सही रहेगा, तो कैप्टन वाइस कैप्टन पे इस मैच के लिए मैं बात करूँ मैक्सवेल, मैक्सवेल को मैं कैप्टन बनाऊंगा भाई। और वाइस कैप्टन डिपार्टमेंट में मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको वाइस कैप्टन डिपार्टमेंट में इस मैच के लिए मैं वेंकटेश अय्यर को ट्राई करने वाला हूँ। तो यहाँ पर चलिए भाई कैप्टन वाइस कैप्टन एक बार बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैं मैक्सवेल को कैप्टन बना के वाइस कैप्टन पे मैं वेंकटेश अय्यर को टीम पे ले लिया भाई। और ये जो टीम है आप देख सकते हो, एक विकेट कीपर, पाँच बल्लेबाज, दो ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज है। और कैप्टन वाइस कैप्टन भी आपको यहाँ पर मैं सर्किल करके बता रहा हूँ। और ये जो टीम है इस टीम को आप सेव करके रख लेना भाई। और ये जो टीम है मेरा ट्वेल्थ जी एल टीम है, लेकिन बैकअप पे बात करूँ अय्यर, सिराज, ग्रीन और इसके साथ साथ भाई यहाँ पर आप नीतीश राणा को टीम पे रखिएगा। और ये जो टीम है भाई इस टीम को भी मैंने सेव करके रख के बैकअप प्लेयर भी आपको मैंने बता दिया। पूरे बारह जी एल टीम हमारा बन गया भाई यहाँ पर। और अभी आपको मैं दिखाऊंगा थर्टीन जी एल टीम, और थर्टीन जी एल टीम पे आपको कौन कौन सा प्लेयर सही रहेगा ये भी जानना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई। और थर्टीन जी एल टीम पे यहाँ पर मैं जो प्लेयर्स को पिक करने जा रहा हूँ भाई, यहाँ पर अनुज रावत मेरे टीम पे रहेंगे, इनको मैंने टीम पे ले लिया। और यहाँ पर आपको रिंकू सिंह यहाँ पर टीम पे ज़रूर रहेंगे, वेंकटेश अय्यर को भी मैं टीम पे ले रहा हूँ भाई। और उसके बाद मैं बात करूँ श्रेयस अय्यर, ये तीनों यहाँ पर आप रहेंगे। बाकी बैट्समैन सभी को मैं ड्रॉप कर रहा हूँ, लेकिन ऑलराउंडर्स पे यहाँ पर आपको जो पहला चार ऑलराउंडर है चारों को टीम पे रखिएगा। और स्टार्क टीम पे रहेंगे भाई, वरुण चक्रवर्ती को मैं ड्रॉप करना चाहूँगा, अल्जरी जोसेफ रहेंगे भाई। और इसके साथ साथ आपको यहाँ पर हर्षित राणा को आप टीम पर रख लीजिएगा। तो यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन पे आपको कौन कौन सा प्लेयर सही रहेगा एक बार देख लीजिएगा भाई यहाँ पर। तो कैप्टन वाइस कैप्टन पे आपको काफ़ी प्लेयर्स नज़र आएंगे, लेकिन इस मैच के लिए अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको कैप्टन पे सोचना पड़ेगा भाई। यहाँ पर वेंकटेश अय्यर को मैं फिर से कैप्टन बनाना चाहूँगा और वाइस कैप्टन डिपार्टमेंट में यहाँ पर मैं हर्षित राणा को टीम पे ले रहा हूँ भाई। दो युवा प्लेयर को मैं बना रहा हूँ। वेंकटेश अय्यर के पास एक्सपीरियंस भी है भाई, ऑलरेडी आईपीएल में शतक भी लगा चुके हैं, तो ये प्लेयर को ट्राई करेंगे तो कोई नुकसान नहीं है भाई। तो इस प्रकार आपको टीम रहेगा, तो आप एक बार टीम अच्छे से देखिएगा। एक विकेट कीपर है भाई, तीन बल्लेबाज, चार ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज है। और कैप्टन वाइस कैप्टन पे यहाँ पर आपको मैंने सर्किल करके बता दिया भाई। और ये जो टीम है इस टीम को मैं सेव करके रख लूँगा। और ये मेरा थर्टीन जी एल टीम था, लेकिन बैकअप प्लेयर पे अगर मैं बात करूं विराट और फैफ, मोहम्मद सिराज और इसके साथ साथ भाई यहाँ पर आप दिनेश कार्तिक को टीम पर रखिएगा। और ये जो टीम है भाई इस टीम पे मैंने पूरे तेरह जी एल टीम कंप्लीट कर लिया सक्सेसफुली। और अभी आपको मैं बताऊंगा फोर्टीन जी एल टीम। और फोर्टीन जी एल टीम पे अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको फिलिप सॉल्ट और अनुज रावत रहेंगे भाई। बैटिंग पे आपको Virat, Faf du Plessis, Rinku Singh, Shreyas Iyer है भाई। तो यहाँ पर ये चारों को टीम पर रखेगा, मैक्सवेल, रसल, ग्रीन और इसके साथ साथ यहाँ पर नारायण को ड्रॉप कर रहा हूँ। और गेंदबाजी डिपार्टमेंट में स्टार्क, मोहम्मद सिराज है भाई। तो ये दो प्लेयर्स को मैं टीम पे लेने वाला हूँ। लेकिन यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे कौन सा प्लेयर सही रहेगा, तो कैप्टन वाइस कैप्टन पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको श्रेयस अय्यर को मैं कैप्टन बनाना चाहूँगा इस मैच के लिए भाई। और वाइस कैप्टन पे अगर मैं बात करूँ इस मैच के लिए मैं मिचेल स्टार्क को टीम पे लूँगा। तो चलिए यहाँ पर श्रेयस अय्यर और मिचेल स्टार्क यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन पे मुझे सही लग रहा है। और ये जो टीम आप देख सकते हो, दो विकेट कीपर, चार बल्लेबाज, तीन ऑलराउंडर, दो गेंदबाज है। और कैप्टन वाइस कैप्टन पे स्टार्क और अय्यर को मैंने टीम पे लेके इस टीम को मैं फिनिश करूंगा फोर्टीन जीएल टीम पे भाई। और यहाँ पर आपको बैकअप प्लेयर पे कौन कौन सा प्लेयर सही रहेगा, तो बैकअप पे अगर मैं बात करूँ सुनील नारायण, वेंकटेश अय्यर और यहाँ पर आपको वरुण चक्रवर्ती को भी टीम पर रखिएगा। और उसके बाद यहाँ पर आपको कौन सा प्लेयर है, तो महिपाल लोमरोर आपको लास्ट मैच में इंपैक्ट प्लेयर के रूप में भी खेला था, तो इनको मैंने टीम पर ले लिया भाई। तो यहाँ पर आपको पूरे चौदह जीएल टीम कंप्लीट हो गया। और अभी आपको मैं दिखाऊंगा fifteen GL team. Fifteen GL team पे अगर मैं बात करूं तो दिनेश कार्तिक, अनुज रावत, फिलिप सॉल्ट तीनों रहेंगे, विराट, फैफ डुप्लेसिस और यहाँ पर श्रेयस अय्यर और इसके साथ साथ नीतीश राणा को टीम पर रखिएगा। Glenn Maxwell, Russell, Cameron Green है भाई। और गेंदबाजी में एकमात्र प्लेयर अब सिराज को टीम पर रखिएगा। और ये मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन पे विराट के साथ साथ मैं अनुज रावत को यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन पे लेके जाने वाला हूँ। और ये जो टीम है आप देख सकते हो, तीन विकेट कीपर, चार बल्लेबाज, तीन ऑलराउंडर, एक गेंदबाज है। और कैप्टन वाइस कैप्टन मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ भाई विराट कोहली और यहाँ पर आपको अनुज रावत मैच को चेंज करके दे सकते हैं भाई। और ये जो टीम है, इस टीम पे अगर मैं बात करूँ, पंद्रहवां जीएल टीम मेरा सक्सेसफुली सेव हो गया। और बैकअप के रूप में अगर मैं बात करूं स्टार्क और यहाँ पर रिंकू सिंह, सुनील नारायण और यहाँ पर आपको गेंदबाज को लेना है भाई। तो गेंदबाजी में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको अल्जरी जोसेफ को टीम पर ऐड करना है भाई। तो यहाँ पर ये जो टीम है आपको नज़र आ रहे हैं, इस टीम को मैं एक बेहतरीन टीम के रूप में यूज़ करूँगा। और ये जो टीम है भाई, इस टीम को मैं यूज़ करने वाला हूँ फिफ्टींथ जीएल टीम पर। तो अभी आपको मैं दिखाऊंगा भाई sixteen GL team. Sixteen GL team पे आपको ओनली दिनेश कार्तिक को टीम पे रखना है और फैफ डुप्लेसिस विराट को ड्रॉप कर रहा हूँ भाई, रिंकू सिंह भी रख रहा हूँ, वेंकटेश अय्यर को टीम पे लीजिएगा, रसल और नारायण, कैमरून ग्रीन, मैक्सवेल को ड्रॉप कर रहा हूँ और यहाँ पर रमनदीप सिंह को मैं टीम पे ले रहा हूँ। सिराज और स्टार्क दोनों रहेंगे। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको मयंक दगर को मैं यहाँ पर रिस्क लूँगा, काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन यहाँ पर कैप्टन पे रिंकू सिंह को मैं टीम पे लेके भाई, वाइस कैप्टन पे मैं एंड्रू रसल को ले रहा हूँ भाई। दोनों एक तगड़े हिटर्स हैं, तो आप देख सकते हैं इस टीम पे एक विकेट कीपर, तीन बल्लेबाज, चार ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज है। और कैप्टन वाइस कैप्टन पे एंड्रू रसल और रिंकू सिंह को मैंने टीम पे लेके इस टीम को मैं फिनिश करूँगा सिक्सटीन जीएल टीम पे। और बैकअप प्लेयर पे अगर मैं बात करूँ तो बैकअप प्लेयर पे आपको ग्लेन मैक्सवेल, विराट कोहली ये दोनों मेरे टीम पे रहेंगे। फिलिप सॉल्ट को भी मैं टीम पे रखने वाला हूँ और वरुण चक्रवर्ती को भी मैं टीम पे ले लेता हूँ भाई। और ये जो टीम है, इस टीम को मैं फिनिशिंग करूँगा सिक्सटीन जीएल टीम पे। तो देखते देखते भाई हमने पूरे कितने सोलह जीएल टीम बना लिए और अभी बाकी चार जीएल टीम किस प्रकार रहेंगे। तो यहाँ पर बाकी चार जीएल टीम पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर दिनेश कार्तिक, अनुज रावत दोनों रहेंगे भाई, विराट, फैफ डुप्लेसिस और इसके साथ साथ आपको लेना चाहिए रजत पाटीदार को भाई। और यहाँ पर आप श्रेयस अय्यर एकमात्र प्लेयर को कंफर्म कीजिएगा, मैक्सवेल और कैमरन ग्रीन रहेंगे भाई। और उसके बाद मैं ऑलराउंडर्स को ड्रॉप करूँगा, स्टार्क, सिराज और इसके साथ साथ भाई यहाँ पर आपको लेना चाहिए कौन सा बॉलर सही रहेगा, तो आप अल्जरी जोसेफ को टीम पर रख लीजिएगा। तो यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे विराट यहाँ पर मुझे सही लग रहा भाई। और वाइस कैप्टन डिपार्टमेंट में अगर मैं बात करूँ तो रजत पाटीदार को मैं टीम पे लूँगा। रजत पाटीदार डोमेस्टिक में काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस दिए भाई और अभी नहीं खेल पा रहे हैं, लेकिन प्लेयर मैच को चेंज करके दे सकता है। तो यहाँ पर आपको दो विकेट कीपर, चार बल्लेबाज, दो ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज है और कैप्टन वाइस कैप्टन पे विराट और इसके साथ साथ मैंने टीम पे रजत पाटीदार को मैंने टीम पे लिया और ये जो टीम है भाई इस टीम को मैं सेव करके भी रख लेता हूँ और बैकअप प्लेयर पे भी यहाँ पर आपको मैं ध्यान देने के लिए सलाह दूंगा। एंड्रू रसल, रिंकू सिंह, सुनील नारायण और इसके साथ साथ भाई यहाँ पर आपको लेना चाहिए कौन सा प्लेयर सही रहेगा ये भी देखना। तो आपको महिपाल लोमर इम्पैक्ट प्लेयर के रूप में काम आएंगे, तो आप ये प्लेयर को कंफर्म कर लेना। तो देखते देखते भाई हमने पूरे कितने सत्रह जीएल टीम बनाने के बाद अभी आपको मैं एटीन जीएल टीम पे दिनेश कार्तिक और अनुज रावत है भाई, फैफ डुप्लेसिस, रिंकू सिंह और इसके साथ साथ आपको वेंकटेश अय्यर, श्रेयस अय्यर है और Andre Russell, Cameron Green, Glenn Maxwell है भाई और गेंदबाजी में सिराज और इसके साथ साथ स्टार्क को टीम पर रखिएगा। तो इस मैच के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन पे सिराज और स्टार्क को लेना भाई, दोनों एक अपने टीम्स के लिए मेन गेंदबाज है। तो टीम एक बार अच्छे से देखिएगा, दो विकेट कीपर, चार बल्लेबाज, तीन ऑलराउंडर, दो गेंदबाज है और कैप्टन वाइस कैप्टन के मामले में दोनों दुनिया का बेस्ट बॉलर है भाई सिराज और स्टार्क, तो दोनों को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन बना लिया। और ये जो टीम है भाई इस टीम को भी मैं सेव करके रख लेता हूँ, लेकिन बैकअप के रूप में आपको यहाँ पर विराट कोहली रहेंगे, सुनील नारायण और उसके बाद यहाँ पर गेंदबाजी में फोकस कीजिएगा भाई यहाँ पर। तो गेंदबाजी में अगर मैं बात करूँ अल्जरी जोसेफ और इसके साथ साथ सुयाश शर्मा आपको इम्पैक्ट प्लेयर के रूप में काम आएंगे। तो ये जो टीम है भाई इस टीम को मैं फिनिश करूँगा एटीन जी एल टीम पे। तो देखते देखते हमने पूरे अठारह जी एल टीम हमने बना लिया और नाइनटीन जी एल टीम पे आपको अनुज रावत और फिलिप सॉल्ट, दिनेश कार्तिक तीनों को ले रहा हूँ, विराट और यहाँ पर अय्यर और इसके साथ साथ नीतीश राणा रहेंगे, रसल मैक्सवेल ये दोनों रहेंगे भाई। गेंदबाजी में मिचेल स्टार्क, सिराज को ड्रॉप कीजिएगा, वरुण चक्रवर्ती को भी मैं ड्रॉप कर रहा हूँ, अल्जरी जोसेफ रहेंगे भाई और इसके साथ साथ यहाँ पर आपको लेना चाहिए हर्षित राणा को। तो कैप्टन वाइस कैप्टन पे इस मैच के लिए अगर मैं बात करूँ तो कैप्टन वाइस कैप्टन पे रसल और विराट कोहली की कॉम्बिनेशन मुझे देखने लायक है भाई, इन दोनों को मैंने टीम पर ले लिया। तो, तो तीन विकेट कीपर, तीन बल्लेबाज, दो ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज हैं और कैप्टन वाइस कैप्टन पे आपको एंड्रू रसल, विराट कोहली को मैं टीम पे लेके भाई इस टीम को मैं फिनिश करूंगा नाइनटीन जी एल टीम पे। तो देखते देखते भाई पूरे हमने उन्नीस जी एल टीम बना ली है, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन पे फैब भैया और यहाँ पर रिंकू सिंह और इसके साथ साथ सिराज और कैमरन ग्रीन, पहले चार प्लेयर्स को यहाँ पर मैंने इम्पैक्ट प्लेयर के रूप में यूज कर लिया। तो देखते देखते भाई उन्नीस जी एल टीम बना लिया, लेकिन लास्ट में फाइनल जी एल टीम पे अगर मैं बात करूँ तो फिलिप सॉल्ट और इसके साथ साथ अनुज रावत टीम पर रहेंगे, Virat, Faf du Plessis, Rinku Singh, Shreyas Iyer, चार प्लेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैक्सवेल और यहाँ पर आपको ये तीन ऑलराउंडर्स को टीम पे रखिएगा। गेंदबाजी में भी आपको यहाँ पर ये स्टार को आप टीम पे रखिए भाई यहाँ पर, और गेंदबाजी में आप अल्जरी जोसेफ को टीम पे रखिएगा। और यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए इस मैच के लिए मैं बात करूँ भाई तो विराट कोहली को मैं कैप्टन बना के भाई वाइस कैप्टन पे यहाँ पर मैं फिर से एंड्रू रसल के साथ जाऊँगा। और एक बार टीम अच्छे से दिखाता हूँ भाई, यहाँ पर आपको दो विकेट फिलिप सॉल्ट और अनुज रावत।
चार बल्लेबाज Virat Kohli, Faf du Plessis, Rinku Singh, Shreyas Iyer है और उसके बाद तीन allrounder Glenn Maxwell, Andre Russell, Cameron Green, Mitchell Starc और अल्जरी जोसेफ है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन पे रसल और यहाँ पर विराट कोहली है भाई। लेकिन यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन तो बना लीजिए, लेकिन इंपैक्ट प्लेयर के रूप में आपको काफ़ी प्लेयर्स कवर हो जाएंगे भाई। सिराज और सुनील नारायण दोनों अच्छी गेंदबाजी करते हैं भाई और नीतीश राणा अच्छा फिनिशिंग टच दे सकते हैं और दिनेश कार्तिक भी यहाँ पर आपको प्लेइंग लास्ट फील्डिंग भी कर सकते हैं भाई, विकेट कीपिंग कर सकते हैं, आपको फिनिशिंग रोल दे सकते हैं। तो ये प्लेयर को आप टीम पे रखेंगे तो अच्छा रहेगा, लेकिन रसल इस पिच पे कमाल की परफॉर्मेंस देने वाले हैं भाई। तो देखते देखते हमने पूरे कितने भाई 20 जीएल टीम तो बना लिया और अभी कितने जीएल टीम बनाए, एक भी नहीं बनाना भाई। लेकिन ये जो 20 जीएल टीम है पहले इस टीम को सेव करके रख लेना। तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा भाई, अगर विकेट कीपर मिस होता है तो विकेट कीपर की जगह मैं किसको लेना चाहिए, तो भाई फिर से आपको विकेट कीपर को लेना चाहिए, नहीं तो आप बैट्समैन को आप टीम पर रख लीजिएगा। अगर बैट्समैन मिस होते हैं भाई तो आपको विकेट कीपर को भी पिक कर सकते हो, बैट्समैन को भी पिक कर लीजिए, ऑलराउंडर्स को भी आप अपने हिसाब से पिक कर लेना भाई। अगर ऑलराउंडर्स मिस होते हैं भाई तो ऑलराउंडर्स की जगह आप ऑलराउंडर्स को रिप्लेस कीजिएगा, लेकिन गेंदबाज के साथ मत जाना। और गेंदबाज अगर मिस होते हैं भाई तो गेंदबाज की जगह पर ऑलराउंडर या बॉलर को पिक करेंगे तो अच्छा रहेगा। अगर आप इसमें 11 के 11 प्लेयर टीम पे है भाई तो आप यहाँ पर टीम को सेम रहने दीजिएगा, लेकिन यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पे छेड़छाड़ करना। तो मैक्सवेल को मैंने यहाँ पर सोच लीजिए मैंने कैप्टन बना लिया भाई, और वाइस कैप्टन पे मैंने रसल नहीं तो विराट कोहली किसी को भी बना लिया। आपको इस प्रकार छेड़छाड़ करना है, अगर आप इस प्रकार छेड़छाड़ करोगे भाई तो आप जरूर जीत सकते हो। तो ये जो 20 जीएल टीम है पहले सेव करके रख लेना। फाइनल टीम फर्दर अपडेट जो भी होगा भाई आपको मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा, लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन के साथ साथ कॉमेंट सेक्शन में भी पिन कर चुका हूँ। तो भाई टेलीग्राम चैनल को कंपलसरी ज्वाइन कर लेना और आईपीएल के जितने भी मैचेस होंगे भाई सारे मैचेस हम लोग कवर करेंगे और नेक्स्ट जो भी मैचेस है सब कुछ कवर करने वाले हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करके जरूर जाना। थैंक यू, जय हिंद।